देखिए 9.11 क्वेश्चन नंबर, हम जब तक क्वेश्चन पढ़ते हैं आप भी जरा ध्यान से पढ़िए और नोट करिए क्या क्या गिवन है। ठीक है, क्वेश्चन कह रहा है कि एक compound microscope consist of an objective lens of focal length 2 centimetre and an eye piece of focal length 6.25 centimetre separated by a distance of 15 centimetre. How far from the objective should an object is placed in order to obtain the final image at the least distance of distinct vision, जो 25 सेंटीमीटर होती है, दी हुई है तो अच्छी बात है, नहीं तो होती है, एंड इन्फिनिटी। <coughs> फिर कहा गया what is the magnifying power of the microscope in each case. नहीं मालूम मुझे, जरा देखिए ध्यान से क्या क्या गिवन है उसके बारे में पहले बात कर लीजिए, फिर देखते हैं क्या उससे निकल सकता है। पहले गिवन है कि the compound microscope consist of an objective, objective की फोकल लेंथ दी है six point eight two centimetre. Objective की फोकल लेंथ, पहले तो हम गिवन के बारे में बात करते हैं। ऑब्जेक्टिव की फोकल लेंथ को एफ ओ लिखते हैं, वो दी है 2 सेंटीमीटर है, और आई पीस की फोकल लेंथ दी है एफ ई 6.25 सेंटीमीटर सेंटीमीटर। और फिर कह रहे हैं कि सेपरेटेड, अच्छा ये सेपरेशन बिटवीन द जो लेंस है वो बाद में हम बात करेंगे कि आई पीस ऑब्जेक्टिव के बीच में क्या सेपरेशन है, वो बाद में क्या जरूरत है बाद में बात करेंगे। How far from the objective should an object is placed in order to obtain the final image at least distance of distinct vision. जरा समझने की कोशिश करो, फाइनल इमेज बनाता कौन है। देखो मैं एक रफ डायग्राम बनाता हूं, मैं बड़ा गंदा डायग्राम बनाता हूं। ये आप माइक्रोस्कोप है ना, हाँ माइक्रोस्कोप है। देखो ये एक एक ऑब्जेक्टिव लेंस होता है, ठीक है। ऑब्जेक्टिव के सामने कोई ऑब्जेक्ट रखा जाता है, है ना। अब सिंपल सी बात है कि माइक्रोस्कोप में जो ऑब्जेक्ट रखोगे ऑब्जेक्टिव के सामने, वो थोड़ी दूरी पर रखोगे कि इनफाइनाइट पर रख दोगे जाकर के। तो ऑब्जेक्टिव से जितनी दूरी पर रखोगे उसको हम we not मानते हैं, सॉरी you not मानते हैं। ऑब्जेक्टिव क्या करेगा, इसकी इमेज को बना देगा, यहां कहीं ये यहां से जाएगा, इसकी इमेज को बना देगा, ठीक है, ए डैश बी डैश, और ये अपने से we not दूरी पे बनाएगा, है ना। अब इसको देखने के लिए और इनलार्ज करके देखने के लिए हमारे पास आई पीस की जरूरत पड़ती है, तो आई पीस हम ज़्यादा फोकल लेंथ की बनाते हैं, ठीक है। तो आई पीस क्या करता है, इसकी इमेज को ऐसे कहीं दूर जा करके इनलार्ज बना देता है, यही कॉन्सेप्ट होता है ना, वीई डिस्टेंस पर, और ये आई पीस से दूरी यूई है, ठीक है।
देखिए जरा समझने की कोशिश करिएगा, चूंकि फाइनल इमेज कौन बना रहा है, आईपीस, तो हम पहले बात आईपीस की करेंगे कि भैया आईपीस की फोकल लेंथ मालूम है, है ना, आईपीस फाइनल इमेज कहां बना रहा है ये भी मालूम है, तो हम ये निकाल लेंगे कि आईपीस से कितनी दूर ये ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, ये हम निकाल लेंगे। नहीं समझे? अब चूंकि, चूंकि आपको ऑब्जेक्टिव लेंस और आईपीस के बीच की दूरी दी हुई है, तो जब आईपीस से इस ऑब्जेक्ट की दूरी निकल आएगी तो आपको ये वाली दूरी मालूम हो जाएगी कि ये वी नॉट कितनी है, और जब वी नॉट मालूम हो जाएगा और ऑब्जेक्टिव की फोकल लेंथ मालूम है तो ये वाली दूरी निकल आएगी। डायग्राम समझ में आया कि क्या कह रहे हैं हम? तो मैं इस डायग्राम को रब करता हूं क्योंकि इतना अच्छा बना भी नहीं था कि उसको बनाया जा सके। खैर अब तो हमारी रेटिंग ऐसी है। तो पहले हम बात करेंगे फॉर आई पीस की। क्यों कर रहे हैं, समझ बात समझ में आ रही है? फॉर आई पीस, आई पीस की जो फोकल लेंथ है वो 6.25 सेंटीमीटर है। आई पीस ने जो फाइनल इमेज बनाई है वो कहां बनाई है, least distance of distinct vision पे। V for eye piece 25 centimetre, plus या माइनस, माइनस क्योंकि इधर ही सब कुछ बनना है। तो हम आई पीस के लिए यूई की वैल्यू निकालना चाहते हैं। तो लेंस फार्मूला होता है one upon F is equal to one upon V minus one upon U. वो जो ई सफिक्स में लगा है वो आई पीस के लिए उसका इंडिकेशन है, ठीक है। तो वन अपान एफ हो गया आपका 6.25 is equal to one upon V हो गया minus twenty five minus one upon U E हो गया। यू ई के इधर ले आओ, इसको उधर ले जाओ, तो one upon U E is equal to minus one upon twenty five minus one upon six point two five. देखिए सिक्स पॉइंट टू फाइव से पॉइंट हटाओगे दो जीरो ऊपर आएंगे, सिक्स पॉइंट टू फाइव पच्चीस से कट जाएगा तो पच्चीस पच्चीस हम छः सौ पच्चीस, पच्चीस चौको सौ, तो आएगा माइनस पाँच बटे पच्चीस यानी माइनस एक बटे पाँच, यानी यूई बराबर हो जाएगा माइनस पाँच सेंटीमीटर। समझ में आई बात नहीं आई? अब जरा देखिए, ये ऑब्जेक्टिव था और ये आई पीस था, है ना, और ऑब्जेक्टिव से आई पीस की दूरी थी 15 सेंटीमीटर, और ऑब्जेक्टिव ने जो इमेज बनाया था आई पीस के लिए वो एक वर्चुअल ऑब्जेक्ट की तरह काम कर रहा था। वो दूरी आपने यूई मानी है जो कि 5 निकाली है। अब बताओ ऑब्जेक्टिव ने जो इमेज बनाई है वो कितनी दूर बनाई है? ये दूरी कितनी है? 10 है ना। तो ऑब्जेक्टिव के लिए इमेज की दूरी कितनी है? 10 सेंटीमीटर। ऑब्जेक्टिव का फोकल लेंथ मालूम है आपको, ऑब्जेक्टिव का फोकल लेंथ आपको मालूम है, तो ऑब्जेक्टिव के से कितनी दूर ऑब्जेक्ट रखा है, क्या उसकी लेंथ हम नहीं निकाल, उसकी डिस्टेंस नहीं निकाल पाएंगे? अब बात करेंगे फॉर, अच्छा इसमें लिख देते हैं जरा, यूई की वैल्यू क्या आई है, माइनस फाइव सेंटीमीटर। ये जानबूझ लिखने की जरूरत पड़ेगी आगे ना। फॉर ऑब्जेक्टिव, मैं ऑब्जेक्टिव के बारे में बात करने जा रहे हैं। ऑब्जेक्टिव की जो फोकल लेंथ है एफओ, वो है टू सेंटीमीटर, टू ही है ना, कुछ और तो नहीं है, टू ही होगी, छोटा लेंस होता है। और ऑब्जेक्टिव का जो इमेज की दूरी है we not, वो है दस सेंटीमीटर, प्लस या माइनस, मतलब इधर की ओर दूरी नापेगो तो नापोगे तो माइनस लिखोगे। हाँ, तो ऑब्जेक्टिव के लिए you not की दूरी आपको निकालना है, तो one upon F O is equal to one upon V O minus one upon U O. One upon F O हो गया दो, <coughs> वन अपान दस माइनस वन अपान यू ओ मालूम नहीं है, तो इसको इधर ले आओ, इसको उधर ले जाओ, तो one upon U O is equal to one upon ten minus one upon two. कैमरे में आ रहा है, थोड़ा इधर जाओ, टेन और टू का एलसीएम हो गया टेन, टेन वन जा टेन, टू फाइव जा टेन, तो यू ओ की वैल्यू आएगी माइनस टेन अपान फोर, यानी माइनस का चार दूनी आठ, चार पंचे चार बीस, माइनस का टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, यानी कि जो ये दूरी थी यू ओ, वो थी आपकी माइनस का टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। समझ में आई बात नहीं आई? तो आपसे यही तो पूछ रहा था कि भाई, अ, फाइनल इमेज अगर यहाँ बने तो आपसे पूछ रहा था कि how far from the objective should the object is placed. ये कौन सा केस आपने लिया है? ये वो केस लिया है जब फाइनल इमेज डिस्टिंक्ट विजन पे बन रहा था। अच्छा, इस केस में इसकी मैग्नीफाइंग पावर निकाल ली जाए, ये वैल्यू ध्यान रखिएगा सब। तो जब हम मैग्नीफाइंग पावर निकालेंगे, अगर मैं राइटिंग अच्छी होती और डायग्राम बढ़िया बनाते कितना बढ़िया होता, लेकिन क्या बताएं। मैग्नीफाइंग पावर क्या फॉर्मूला होता है, एम बराबर <coughs> V naught upon U naught one plus D upon F, ये होता है ना, माइनस होता है, हमको नहीं याद है। माइनस we not कितना है, we not है आपका दस, और you not कितना है, you not है माइनस का two point five, one plus D कितना है ट्वेंटी फाइव, और एफ ई कितना है, एफ ई है सिक्स पॉइंट टू फाइव।
ठीक है। तब इसको आप ये माइनस अपने आप देखिए, अगर यह माइनस ना भी लगाते तो हम यहाँ पॉजिटिव लिखेंगे, माइनस को ये इंडिकेट करेगा कि ये इन्वर्स डायग्राम बनेगा। तो इसको सॉल्व करेंगे ये तो ये दो जीरो खिलेगा, पच्चीस पच्चीस हम ये हो जाएगा पच्चीस सौ, पच्चीस चौको सौ, चार एक पाँच, तो ten upon two point five into पाँच पॉइंट रहा जीरो, पचम पच्चीस, पाँच दाहम पचास, पाँच दूनी दस, बीस, मैग्नीफाइंग पावर बीस आ जाएगी, यानी ट्वेंटी टाइम्स ये इनलार्ज करके बनाएगा। समझ में आई बात नहीं आई? तो ये पहला केस हुआ जब हम फाइनल इमेज कहाँ बना रहे हैं, at least distance of distinct vision. Note कर लिया इसको। अब हम फाइनल इमेज बनाएंगे एट इन्फिनिटी। अब बताइए फाइनल इमेज बनाता कौन है, फाइनल इमेज बना कौन रहा है? आई पीस बना रही है। और eye piece final image infinity पे तक कब बनाएगी? अगर हम बात करें for eye piece, for eye piece नहीं, वो तो at infinity, final image at infinity, final image at infinity, या इसको कहेंगे सीन बाय रिलैक्स्ड आइज, वो तो कहा जाता है उसे रिलैक्स्ड आइज। हमने कहा कि फाइनल इमेज इन्फिनिटी पे कोई भी कॉन्वेक्स लेंस बनाता कब है, ये हम क्वेश्चन पूछ रहे हैं। तो हमने पढ़ा है कि जब उसके फोकस पे ऑब्जेक्ट में जो आपकी इमेज ये बन रही है ना, ये इसके, ये जो आई पीस बना रही है इमेज, वो एक्चुअली बने कहाँ, वो जब इसके फोकस पे बने, किसके, आई पीस के फोकस पे बने, ठीक है। यानी कि आई पीस के लिए, आई पीस के लिए जो इमेज की दूरी है वो कितनी है, इन्फिनिटी है। और आई पीस के लिए ऑब्जेक्ट की दूरी कितनी होगी पता नहीं, मतलब यू ही है, वो एफ ई के इक्वल हो, वो आप लिख भी सकते हैं डायरेक्ट, ठीक है। अगर आप ना लिखना चाहें, हमको नहीं मालूम, नहीं मालूम तो रहने दो। देखो तो हम जानते हैं कि वन अपान एफ बराबर one upon V minus one upon U होता है, तो वन अपान एफ ई बराबर one upon infinity minus one upon U E, तो एफ ई बराबर माइनस यू ई या यू ई बराबर माइनस एफ ई, प्रूफ भी हो गया यहां से, ठीक है। यानी ये जो दूरी है वो किसके बराबर होनी चाहिए, एफ ई के बराबर होनी चाहिए। अब बताओ एफ ई कितना है, सिक्स पॉइंट टू फाइव। अब अगर ये सिक्स पॉइंट टू फाइव होगी तो ऑब्जेक्टिव से दूरी कितनी होगी, we not. अगर हम बात फॉर ऑब्जेक्टिव करेंगे, फॉर ऑब्जेक्टिव, तो भाई आईपीस और ऑब्जेक्टिव के बीच की दूरी तो पंद्रह सेंटीमीटर थी ना, <coughs> और ये जब आपकी माइनस की सिक्स पॉइंट टू फाइव माइनस केवल डायरेक्शन शो करता है, अगर ये सिक्स पॉइंट टू फाइव हो जाएगी तो क्या वी नॉट की वैल्यू, अ, फिफ्टीन माइनस सिक्स पॉइंट टू फाइव नहीं होगी? तो जब माइनस करो कितना आएगा ये, एट पॉइंट सेवन फाइव आठ से चौदह, हाँ एट पॉइंट सेवन फाइव सेंटीमीटर। और इसकी जो एफ ओ है वो है दो सेंटीमीटर, तो वी यू ओ निकालना है। तो हम जानते हैं वन अपान एफ ओ बराबर one upon V minus one upon U. O केवल उसको ऑब्जेक्टिव दिखाने के लिए इंडिकेट किया गया है, है ना। अब मैं डायग्राम को रब कर दूं, लॉजिक समझ में आ रही होगी। तो जहाँ यहाँ वैल्यू रखेंगे तो वन अपान एफ ओ हो गया टू, वन अपान वी ओ हो गया आपका eight point seven five minus one upon U O, यही लिख दो। अब देखो ध्यान से, इसको इधर ले आओ, तो one upon U O is equal to one by eight point seven five minus one by two. तो जब इसको आप कैलकुलेट करोगे एलसीएम लेकर के, मैं डायरेक्ट लिखे दे रहा हूँ, तो वी नॉट की वैल्यू आई है माइनस का two point five nine centimetre, U naught आई है माइनस का टू पॉइंट फाइव नाइन सेंटीमीटर, ये वी नॉट हो गई, यू नॉट हो गई, ठीक है। अब मैग्नीफाइड पावर की फॉर्मूला क्या होता है वहां पर, एम बराबर V naught upon U naught into D upon F E बताया गया था ना। तो जब यहाँ वैल्यू रखेंगे आप तो आएगी कि थर्टीन पॉइंट फाइव, डायरेक्ट लिख रहा हूं मैं, थर्टीन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, नहीं सेंटीमीटर नहीं सॉरी, उतने गुना हो जाएगा। तो ये आपका क्वेश्चन हुआ नाइन पॉइंट वन वन। बात समझ में आ गई, ठीक है, करिए इसको।